This bill at the right time. Thank you very much.
Thank you. Shrimati Sangeeta Yadav.
माननीय सभापति जी, आपने मुझे Nari Shakti Vandan Adhiniyam पर बोलने का अवसर दिया, इसके लिए मैं आपको आभार प्रकट करती हूँ और आपके माध्यम से सदन को प्रणाम करती हूँ। और यह मेरी मेडन स्पीच है तो आपका संरक्षण भी चाहूँगी। माननीय सभापति जी, देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी को देश की आधी आबादी की तरफ से मैं साधुवाद देती हूँ कि लोकतंत्र के इस नवनिर्मित मंदिर में पहला अधिनियम महिलाओं के राजनीतिक अधिकार को दिलाने को लेकर वो आए हैं। माननीय सभापति जी, कल हम Lok Sabha में सुन रहे थे माननीय गृह मंत्री जी को, उन्होंने बड़ा स्पष्ट किया कि महिलाओं को राजनीतिक अधिकार देना या सशक्त करना कभी भी भारतीय जनता पार्टी का राजनीतिक एजेंडा नहीं रहा है। अरे नारी शक्ति अभिनंदन अधिनियम तो महिलाओं की मान्यता से, सिद्धांत से जुड़ा हुआ है, मातृशक्ति को सम्मान देने वाला अधिनियम है, महिलाओं के लंबे संघर्ष को खत्म करने वाला अधिनियम है। और माननीय सभापति जी, मैं ग्रामीण क्षेत्र से 2017 से लेकर 22 तक एमएलए रही, तो इन साढ़े नौ वर्षों में कैसे महिलाओं के जीवन स्तर में क्या सुधार आया है, ग्रामीण स्तर पे मैं बात करना चाहूँगी, ग्रामीण स्तर पे, और कैसे उनकी सोच बदली है, कुछ अपने एग्जाम्पल से मैं आपको बताना चाहती हूँ माननीय सभापति जी। और ये भी आंकड़ों के साथ बताऊंगी कि कैसे हमारा महिलाओं को आगे बढ़ाना राजनीतिक एजेंडा नहीं है। हम आगे तो बढ़ रहे हैं माननीय सभापति जी, आधुनिकता का नारा भी लगा रहे हैं, परंतु जब महिलाओं से जुड़े मुद्दे आते हैं तो सत्ता चुप हो जाती है। इसका बहुत बड़ा एग्जाम्पल राइट टू हाइजीन से है। महिलाओं के स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़रूरी था right to hygiene. Sanitary pad के बिना यह कभी भी संभव नहीं था। हमारे देश को महिला प्रधानमंत्री भी मिली थी, लेकिन कभी भी ये चर्चा का विषय नहीं रहा। माननीय, माननीय सभापति जी, मैं आपको बताना चाहूँगी कि माननीय मोदी जी ने 2020 में लाल किले से 15 अगस्त को सैनिटरी नैपकिन का उल्लेख किया और उसके बाद से यह एक अभियान बना और हजारों लाखों महिलाओं को जाने कितनी बीमारियों से हमने बचाया है। तो माननीय सभापति जी, मैं इसी में एक और उदाहरण जोड़ना चाहूँगी। मैं अब जब विधायक थी तो बहुत ग्रामीण स्तर पर महिला और पुरुष कोई भी हो, आ, बीमारी के लिए हम लोग पैसा मु-, मुख्यमंत्री विवेकाधीन कोष से दिलाते थे। तो इसमें पुरुष भाई थोड़ा बुरा नहीं मानेंगे, जो मेरा अपना अनुभव है मैं वही बता रही हूँ। जब पति को कोई बीमारी हो जाती थी और पैसे दिलाने के लिए पत्नियाँ आती थी तो बोलती थी, बहनी पैसा मिलने में टाइम नहीं लगेगा, लगेगा, अगर लगेगा तो बताना, मैं अपना खेत बाड़ी बेच दूंगी लेकिन इनको ठीक कराऊंगी। लेकिन जब वही गंभीर बीमारियों से मेरी हमारी बहनें पीड़ित होती थी और पुरुष भाई आते थे तो क्या बोलते थे, अरे बहनी टाइम लगेगा क्या, तनी और मेहनत करा, थोड़ा सा और मेहनत करे, पैसा मिलेगा तो इलाज शुरू करवा देंगे। ये सोच में अगर किसी ने फ़र्क डाला है तो वो आयुष्मान कार्ड योजना ने डाला है। माननीय सभापति जी, आज आयुष्मान कार्ड होल्ड, जब मैं ग्रा-, ग्रामीण क्षेत्र में जाती हूँ तो जगह-जगह मुझे मेरी बहनें मिलती हैं और वो कहती हैं कि आयुष्मान कार्ड का लाभ अधिकांश महिलाएं उठा रही हैं और कैसे उठा रही हैं। माननीय सभापति जी, स्वच्छ मिशन भारत के बारे में अगर हम बात करेंगे तो ये भी बहुत चिंताजनक बात थी कि देश की आज़ादी के इतने वर्ष बाद भी 11 करोड़ शौचालय हमने परिवारों को पहुंचाए हैं। कई बार मैं विपक्ष को सुन रही थी, लोग कह रहे थे बीजेपी वाले हैं छोटी बात करते रहते, वाकई में छोटी बात कर रहे हैं, लेकिन अगर ये छोटी बात पहले आप लोगों ने कर दी होती तो हमें कहने की ज़रूरत कहाँ पड़ती। मैं उज्ज्वला की बात करूंगी, उसमें भी एक छोटा सा आपका अनुभव बताऊंगी। जब कभी ग्रामीण क्षेत्र में खाना बनने का समय ना हो और हम लोग पहुंच जाते थे और कोई महिलाओं से कह देता था कि चाय बना दो, तो कोई कह तो कुछ नहीं पाती थी, लेकिन चूंकि मैं घर के अंदर जाती थी तो मैंने उनके चेहरे पर वो झिझक देखी थी, वो परेशानी देखी थी। लेकिन आज जब हम लोग जाते हैं तो कहते हैं अरे बहनी बैठो, मोदिया का सिलेंडर है। तो मतलब ये जो, आ, जो बदलाव है जीवन में, ये मैंने अपने अनुभव देखा है, सुना है। और आ, मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि कैसे हमने गैर राजनीतिक कार्य महिलाओं को सशक्त करने के लिए किया है। जब बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात आती है और जब माननीय प्रधानमंत्री इसकी बात करते हैं तो मैंने देखा कैसे लोगों ने अपनी गाड़ियों के पीछे लिखा, अपने घर की दीवार पे लिखाया, लिखा, सोशल मीडिया पे अपने डीपी बनाया, और उसी की देन है कि हमारा, अ, घरेलू हिंसा कम हुआ है, सेक्स रेशियो बढ़ा है, महिलाओं के प्रति सोच बदली है। और जब सेल्फी विद डॉटर शुरू हुई तो बच्चियों का समाज में सम्मान बढ़ा है। एक और अनुभव बताती हूँ माननीय सभापति जी, 2014 में जब माननीय मोदी जी प्रधानमंत्री बने तो जनधन खाता योजना आई। उस समय मैं विधायक नहीं थी, पार्टी की एक छोटी सी कार्यकर्ता थी और मैंने गांव-गांव में जाके कैंप लगाना शुरू किया। तो जब महिलाएं घूंघट में आती थी तो वो यकीन नहीं करती थी कि एक फार्म भरने से खाता खुल जाएगा। अरे नहीं नहीं बहनी, लेकिन जब खाते खुल गए तो वो लो-, वो लोग मुझे बहुत कई बार धन्यवाद देने भी आई। और आज 52 करोड़ लगभग जनधन खाते के अधिकांश लाभार्थी हमारी महिलाएं हैं। और जब ये खाता खुला तो मखौल भी उड़ाया जा रहा था, लेकिन आज जब बिना लीकेज के पैसे पहुंचते हैं तो इससे हमारे पीएम साहब की दूरदर्शिता हमें दिखाई देती है। इसी की अगली कड़ी मुद्रा योजना है। मई हमारे मोदी जी ने सोचा कि महिलाओं का बैंक में आना जाना शुरू हो गया है, अब अगली कड़ी ये है कि अब वो अपना कुछ लोन लेके अपना व्यापार भी शुरू करें। आज मुद्रा योजना के 70% जो लाभार्थी हैं वो हमारी महिलाएं हैं। माननीय सभापति जी, मैं अभी सो-, बेटियों को तो बढ़ाने के लिए हम लोग लगातार प्रयास कर ही रहे हैं। इसमें कुछ थोड़ा सा आंकड़ा बता देना चाहूँगी कि कैसे हम ग्रामीण आ-, स्तर पे और राजनीतिक स्तर दोनों पे चल रहे हैं। दो हज़ार माननीय सभापति जी, हमारी सरकार ने महिला सशक्तिकरण पर विशेष बल दिया है, जहां हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री ने स्व सहायता समूह के माध्यम से ग्रामीण तबके की महिलाओं को आर्थिक और सामाजिक रूप से आत्मनिर्भर बनाने के दिशा में कार्य किया है, वहीं पर अपने मंत्रिमंडल में सबसे ज़्यादा महिला मंत्रियों के अब तक का रिकॉर्ड है रखकर उनको राजनीतिक रूप से सशक्त किया है। आठ, आठ महिला राज्यपाल बनाने का रिकॉर्ड भी हमारी सरकार के पास भी है। देश के सर्वोच्च पद पर आज माननीय राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी हैं। आज मैं बताना चाहती हूँ कि माननीय सभापति जी, मैं सबसे निवेदन भी यहाँ करना चाहूँगी कि हम ये क्या ये इतिहास रचें और ये जो हम राजनीतिक एजेंडे के रूप में नहीं, महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए जो बिल लेके आए हैं उसमें सभी का समर्थन मिले। मैं अभी सुन रही थी सुबह से, चूँकि मेरा अंत में काफ़ी लास्ट में टाइम आया है तो अच्छा सुनने का मौका मिला। लोग कह भी रहे थे कि ऐसे बिल की क्या ज़रूरत है, उसमें मैं कुछ दो चार बातें रखना चाहूँगी माननीय सभापति जी। आज भी हमारे जब देश की स्वतंत्रता के पचहत्तर वर्ष पूर्ण हो गए हैं, हमारा संकल्प है कि देश को दो हज़ार सैंतालीस तक पूर्ण विकसित देश बनाना है। इस उद्देश्य के लिए माननीय मोदी जी ने सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास का मूल मंत्र दिया है। लेकिन इस उद्देश्य की प्राप्ति के लिए आधी आबादी को राजनीतिक भागीदारी देना बहुत ज़रूरी है। माननीय सभापति जी, Lok Sabha के पाँच सौ उनतालीस संसद सदस्यों में से मात्र बयासी ही महिला सांसद हैं। मुझे बताते हुए हर्ष हो रहा है कि यह भी दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में ही अभी तक सर्वाधिक भागीदारी है। माननीय सभापति जी, यही हाल देश की विधानसभाओं का भी है। लगभग पूरे देश में विधानसभाओं में महिला विधायकों का औसत केवल आठ प्रतिशत है, संसद में पंद्रह परसेंट से भी कम है। इन आंकड़ों से जाहिर होता है कि आधी आबादी को उनका हक दिलाने की बातें तो बहुत जोर जोर से की जाती रही हैं, लेकिन बराबरी का दर्जा कभी नहीं दिया गया। हर क्षेत्र में महिलाएं आज परचम लहरा रही हैं, चाहे वो स्पोर्ट्स हो, चाहे वो स्पेस हो। अब यह सोचने का समय है कि प्राचीन भारत की गौरवशाली नारी की गौरवशाली यात्रा कहाँ पीछे रह गई। हम तो धन के लिए लक्ष्मी जी को, विद्या के लिए सरस्वती जी की पूजा करते रहे हैं और इसमें मैं ज़्यादा नहीं जाऊंगी क्योंकि माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने सुबह बहुत विस्तार से इस पर चर्चा की है, इसलिए मैं नहीं बोलूँगी। लेकिन मैं इतना जरूर कहूँगी, अर्ध भारत में अर्धनारीश्वर के रूप में सम्मान पाने वाली स्त्री पुरुषों से कैसे पीछे रह गई, ये हमारे सोचने का समय है। और उसी परिणति के रूप में यह नारी शक्ति वंदन अधिनियम को हमारी पार्टी लेके आई, हमारी सरकार लेके आई है। आज भारत विश्वगुरु बनने की ओर अग्रसर है, जैसा कि हमने जी ट्वेंटी की अध्यक्षता में देखा भी। जी ट्वेंटी की बैठक में महिला नेतृत्व की भागीदारी पर चर्चा हुई। ऐसे में यह अति आवश्यक है कि देश की आधी आबादी को राजनीतिक भागीदारी बढ़ाने का हर कानून, हर संभव कानून बनाया जाए। माननीय अध्यक्ष जी, यहाँ मेरी पार्टी के साथ साथ अन्य पार्टी के भी नेतागण मौजूद हैं। आज जब किसी भी राजनीतिक पार्टी में सक, हम देखते हैं तो सक, महिलाओं की सक्रिय भागीदारी पुरुषों के बराबर ही दिखाई देती है।
पार्टी कार्यकर्ता के रूप में अब भागीदारी पुरुषों के बराबर है। अब यह कार्यकर्ता के रूप से कार्यकर्ता के रूप से जनप्रतिनिधि बनने का सफ़र हर महिला का एक सपना है, एक इच्छा हो रहा है। और मैं ये चाहूँगी कि महिलाओं की इस इच्छा पूरी करने में पूरा सदन सरकार का सहयोग करे। मुझे हर्ष है कि भारतीय जनता पार्टी के संगठन के पद पर महिला आरक्षण तो पहले से ही लागू है। मैं माननीय अध्यक्ष जी बताना चाहूँगी कि हमारी महिला बहनें राष्ट्रीय और राज्य स्तर पर महिला मतदाताओं की हिस्सेदारी लगातार बढ़ रही है। 1971 में यह महज 48 परसेंट थी, 2014 में ये सड़सठ परसेंट से भी ज़्यादा हो गई है। जागरूक मतदाता, बस मैं, मेरी मेडन स्पीच है, बस एक दो मिनट लूँगी, बस बस एक एक बस एक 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 मिनट में।
आपका, आपको ऑलरेडी मेडन स्पीच के तहत 10 मिनट समय मिला। प्लीज 30 सेकेंड्स, क्योंकि कुल 70 वक्ता हैं, अभी बहुत लोग बोलने बाकी हैं।
जागरूक मतदाता के रूप में हमारी बहनें मतदान के माध्यम से राष्ट्र, राष्ट्र निर्माण में अपनी भूमिका निभा रही हैं।
मैडम प्लीज,
अब यह हमारा समय, अब हम ये समय आ गया है कि आधी आबादी को उनको राजनीतिक सहभागिता का समान अवसर मिले। माननीय सभापति जी, अभी मैं सुन रही थी तो लोग कह रहे थे कि लेकिन इससे पहले कांग्रेस पार्टी की अध्यक्षा 10 साल महिला थी, लेकिन महिला बिल नहीं आया।
प्लीज, प्लीज, मैं अब दूसरे स्पीकर को बुला रहा हूं।
प्रधानमंत्री भी महिला थी, राष्ट्रपति भी महिला रही, लेकिन ये बिल नहीं आ सका।
प्लीज, प्लीज,
तो मैं आज अपने सभी सभी लोगों के निवेदन के साथ कि इस बिल को समर्थन करें, इस बिल को समर्थन करें, इसी निवेदन के साथ अपनी वाणी।
ऑनरेबल श्री Hisela Chungappa, you have 3 minutes, प्लीज. Nothing is going on record now. 3 minutes only sir.
आदरणीय उपस्थित।